ना नेक्षी Ma रउक्राइंस और रिमीविंग लास्ट प्रोगाम में डिसकर करना चाहता हूं राज़टाओ श्युम्न किसको इंपिलीबंट करने के लिए अगे आप प्रोल्म क obtain logics के जश्वाद सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें किसी वर्ड किस टाइप करें इस टाइप कर छुका है क्लियर एगर मैं फिर सेंं टूर्म सं लॉजिक फिर से आपको एक्सांग करूंगा । जैसे आपको फर्स्ट सब्सक्राइब कराने के बाद आगान साच क्या करते हो नेक्स लिछ और फिर से जैसे नेक्स लिएक इंडेट्ल लिए पे लिए पर Sat परफों कराएंगे तिल दा एंड ऑप और जिनल इस्टिंग फॉर एक्जामपल इसकेस में जास्ट को इंप्लिमेंट करने के लिए सिंपल एक्जामपल यूज करें हुआ है विए हैविंग सम और जिनल इस्टिंग आइस कॉर्पोरेटर सी ओ आर पी ओ और ए डी ओ आर प्लास इस्टिंग टेंट केसे वह नल कैरेक्टर्स कॉर्पोरेटर इस कॉर्पोरेटर सी के एंदा जैस्ट मुझे रिमूब कराना है लाजिक्स बाए डान करेंगे सोर्स क्लीट कि妇स्ट प्रीमिझ प्रीज्ट करमब कीया करा त्रीनावाइब न्युवारोच रेग मैं त्रीजिक्ट दगता है। नजवेंग फस्करेंस और इंवेंग लाज्ट क्रम के देखा टोटल जांस कितने 12 ऑर के टोटल ऑकरेंस रेपीट किने गोए थी टाइब दो इसके से अरुपरेंस कितने प्लेसें अगें से मिलेंगें अगें अगें आगें तो नल इससे में सबस्ट्रिंग क्या है और पेटन यह है यह स्ट्रिंग ओ आर लाइक का प्रीवियस केस औरिजिनल स्टिंग इस पॉंटेड वाई पॉंटर वेरिवल एंड सबस्तिंग पॉंटर वेरिवल बी इसकेस में असान के हुग है ओ आर नल इंडेक्स वैल्यू इस जीरो वन तो थी प्रफाइफ शेक्स देवन एट नाइन टेन यह नेक्स नेक्स वैलिए जीरो वन एंड तू इससे आपको इस्टेप बाइशन सबसे पहले परफुम क्या अगर वे और जिनल इस्टिंग को ट्रेवर्स करेंगे फ्रॉं बिगिनिंग टू एंड प्लस और श्रीनल स्टिंग कर सबसे पहले सबसे पहले सी मैच करोगे सी मैच हो रहा है क्या नहीं नेक्स टाइम मैच क्या करेंगे अगें सेम प्लेस से से नेक्स्ट प्लेस नेक्स्ट क्यारेक्टर इस अगन ओ भी किसे मैच होगा बेगिनिंग प्लेस से तैन ओ मैच हो रहा है जैसी मैचिंग फांड नेक्स्ट क्यारेक्टर नेक्स्ट प्लेस के साथ मैच कराएं अगें नेक्स्ट क्यारेक्टर भी मैच हो रहा है इसके जास् रहे किजिए एव को करें प्रसेसिटिंग स्फिनगल क्या करें आरे just अमें एरे को में क्या करें यह से लिए इसे खताइए खालँ करू आइख तुरा आदेगे इंडेक्स Less लेंथ भी क्या है also to just this case में required क्या हो length of next just आपको पर्फों क्या कराना है इस case में क्या length क्या है two then अब length भी separate variable manage कर सकते हो as two विसे लेंथ किसका है length of string b region इस case में जैसे यह searching found हो रहा है ये का value null हो चुका है मिसे इस case में success condition क्या हो जैसे वो occurrence found हो तो occurrence के according success condition क्या हो whenever b of j becomes null और equal equal null जैसे b of j null के equal होता है then इसका मतलब क्या है मिसे pattern found हो चुका है pattern found हो चुका है then next case में आपको apply क्या करना है इस condition two होने cases में आपको apply क्या करना है remove operations और remove operation क्या है remove operation नतिंग बड़ एप्लाइं data shifting इस case में data को shift कराएंगे in that inside original listing को original listing के case में just data means currently सबसे पहले match क्या हुआ था c j k के case मात करना इस case में two iterative variables है i and j currently आप check कर सकते हो i k के miss j का represent last index तो j का value क्या हो चुका हो initially क्या था 0 then 1 then 2 j का current value क्या है 2 i k case मात करना तो i recently किस से मैंच हुआ है इस आर आर से मैंच के दो आई के पास भी क्या होना चीज़ी इनिसली जीरो वन एंड टू आई का भी value क्या corresponding that one वा थेन आई आई आपको again set का करना है मिस बिगिनिंग प्लीस और बिगिनिंग इन्डेक्स आई को बिगिनिंग इन्डेक्स पर सेट करना है एक लोगिक कहा सकते हो आई गाई कोई लोजिक्स करेंगे किस प्लेस को रिप्लाइट करेगा बिगिनिंग इंडेक्स तो बिगिनिंग इंडेक्स के रिस्परक्त में एक और समीन से इसकेस में next time पर्फूम क्या गरा है data shifting तो data shifting आप चेक कर सकते हो total shift operations किस प्लेस के लिए पाई my का वेली क्या one सबसे पहले one index में copy क्या हुआ हुआ है तो आपको remove क्या गराना O and R तो O और R के बार just next coming character क्या P तो P just किस place पर आएगा in place of O का current index क्या बंदू one index के place पर किस index का element copy हुआ थाइड इंडेक्स का similarly R के place पर क्या replace हो जाएगा means O के place पर क्या replace हो चुगा है just P P replace होने के बार next time अब आपको shift क्या कराना है O वो किसको replace करेगा just r को इस place पर क्या जाएगा o check कर सकते हो o का index क्या था r का index क्या था 2 और o का index क्या था 4 next time second index में कौन साइब कॉपी element copy को 4th index element next time 50 index का element copy किस place पर होगा 3rd index पर 3rd index में existing element क्या था p और p already shift हो चुका p के place पर क्या जाएगा just again r clear then next time again इससे यहां shifting किसके लिए 3 and 5 means third index में आप कॉपी क्या था 5th index का element then next time similarly इस type से copy क्या होगा o के place पर कॉपी क्या होगा just a and r के place पर कॉपी क्या होगा टी एक के place पर कॉपी क्या हो रहा है अगें ओ टी के place पर कॉपी क्या होगा अगें r and o के place पर अगें क्या क्या कॉपी हो जाएगा just null इस रिमेंडिंग के रेक्टर्स को रिम्यू कर रहा हूं इससे आपको फाइनली फोर्थ इंडेक्स में कॉपी क्या होगा था फिफ्ट इंडेक्स का element and so on फाइनली इंडेक्स में difference कितने का है टू का difference कितने का है टू का तो यहाँ 1 2 3 1 किसके पास है आई के पास तो आई के 3 1 plus 5 just 1 plus 2 यहाँ 1 itself है every time 1 किया है आई का वैली गया था इनिशली 1 तो इस प्रेस पर क्या एगा just 1 clear sorry i sorry मैंने mistake किया है इसको राइट डाव में इस टाइप से करेंगे ब्रेक्स फर्म में करेंगे like that इस वह 1 प्लस 2 then 2 प्लस 2 then 3 प्लस 2 then 4 प्लस 2 and so on तो यह 2 itself के है length of target testing जो कि length किसमें इस्टो करा लिया है वैने variable length और चेक कर सकते length already किसमें जे में तो आपको length variable separately create करने ही need नहीं इस जब भी आपको length required होगा length के place पर यूज़ क्या कर लेंगे value of j inside that tape space पर 2 के place पर क्या यूश कराएंगे j इससे सारे के सारे organs replace के सी करा हो यह से प्रस से space पर पर प्रेट के से करा होगा ज़स्ट i left-hand side में पूरे सारे के सारे value i से रेपेंट जो तो right-hand side में सारे value कराएंंग अलसो आई फाइनल इस केस में एसे ए और आई प्लस ली किसे में आई क्या करा अब बिगिनिंग इंडेक्ज क्लियर फोर्लूप को पो लूप क्या कराएंग इस इनिशिलाइएशन ओर चुक है एक सेपरेट वेरिवल उसक्राइशन एक इंडेक्स वेरिवल और अल्री आई अल्री अवेलिवल एक नो इनिशिलाइशन देन इस प्लेस पर राइट डाम क्या कराएंगे जस्ट ए ओफ आफ आइप प्लस वन मिस्टार से शिप्टिंग ऑ असान क्या हो चुका है वन नेक्स्ट टाइम फोर लूप के अंदर पर्फॉम क्या करा हुए इस आई का वेलिव आपको बाद में भी रिक्वाइब हुआ है मैं कर जाता हूँ आई में कोई चेंड नहीं होना चीए इस लिए इस प्लेक्लार केस को इंडेक्स को मैनेज करने है आई नोजरी का वेली वन इसलिए को क्या ह Rolling इसलिए वान इसलिए फॉट और के क्टोई सी एूप किया करांएंगे के कलाएंगे यूप यूटे इस लॉजमाने के बाद ये सेव्ययुट यह रित ला कपी होगा यूभी обрат कलास्ट की और के लिवा के समए बार आ बाराईंगे जे अभी किसको रिप्रेंट करा नला को अगेन फिर से next character अगेन फिर से current place से match करना start करा है clear current place में जिस place पर भी i set है और i काहां set है currently i गार रिप्रेंट करा 1 index तो अगेन 1 index का element किस index से match कराना है 0 index 0 index से match कराने के लिए अगेन j को फिर से reset का करें j का current वाली किया हो चुका 2 अगेन j काहां reset हो जाएगा 0 से j का वाली किया इन slice करें j equals to 0 clear next अगेन same code में फिर से आगे continue कर रहा हूँ this is the existing case इसके जैस्ट वाब मिस अभी only first case में only अभी तक remove क्या हुआ है only first occurrence again हो सकता same place onwards next occurrence फिर से फांड रहा तो next time अगें फिर से same place से आगे continue करेंगे for removing remaining occurrences इस case में just continue होने के लिए मिसे logic के इसके अंदर है for loop के अंदर for loop के अंदर array a के all element 0 to 0 visit करा है और 0 to n-1 means null position इस सारे logic के इसके इन लूप के अंदर तस इसके अंदर जो logics होंगे जूसे logic के according find क्या करेंगे occurrence occurrence के सार्च करें लॉजिक में already बता चुको है जश्ट भी source code में राइट डाउन करूंगा again इसके basis पर फिससे search क्या हुआ occurrence तो next time जब ऑकरेंस सार्च कराएंगे check it occurrence के इसके रिस्पेक्ट में लॉजिक के सार्च से पर्फूर रहा है लाइक अगन आई का वेल्यू क्या है वन तो वन इंडेक्स का और जे में कैसा नहीं हो चुका है पर प्रेill से तो 너무 यह लिएग औरंज गुपालताइस है वन इंडेक्स एंड गरेंका यह रहा हुआ नहीं जीरो इंडेक्स क्लियर तो अगें ये कंडिशन के साथ तू परफों के अगए प्रफों के अगए अगए फ्रिसे प्लस प्लस जे प्लस निए युद अगें लगेगा अगें लुड तो इसका मतब के ने से अप्लाई हूं data shift operations data shift operations के according i में कैसा न हुआ i equals to i plus means again आपको required क्या है again searching again shifting किसके लिए होगा second occurrence के लिए second occurrence का beginning index क्या currently 2 और i के पास क्या 3 तो आपको भी expected value क्या space पर 2 क्योंकि again जब operations shifting operation second index से स्टार्ट हूंग चेक करो तो इस case में i का value क्या 3 3 plus 1 minus j j का value क्या 2 4 minus 2 is 2 difference क्या है गा 2 और 2 असारन के समुरा है i में तो i का value फिर से क्या हो जाएगा 2 तो i immediately second index वाले element को represent करेगा क्या हमकि shifting भी आपको इसी place से अप्लाई करना है स्टार्ट करना है clear next one इसको जब लूप स्टार्ट होगा तो लूप के अकॉर्णिंग के में क्या हो जाएगा value of i i का value क्या 2 तो k का value भी क्या होगा also 2 clear then इस प्लेस प्लेस पर ने कंडिशन में लूप के that element क्या होगा आपको replace क्या कराना है o and r जैसे element का टार्ट जैसे a को कॉपी करना चाहिए यह का index क्या है 4 चेक करो इसके किसमें a k का value क्या 2 j का value भी क्या 2 2 plus 2 is 4 a of 4 कॉपी किसमें होगा a of 2 में और a of 2 में क्या है existing value o now o is replaced by a next time अब same copy operations apply के में से o replace हो चुगा और next element से a तो shift हो चुगा है अभी shift कौन हुगा a अब next a के बाद shift किसको कराना t को तो next time t को shift करेंगे और t किस प्लेस पर आएगा just this case में perform क्या हो चुआ होगा k plus plus तो k का value क्या हो जागा इस case में 3 3 होने के case में just फिर से perform क्या होगा a of 3 equals to a of 3 plus 2 is 5 इस place पर क्या होगा 3 3 plus 2 is 5 next time a of 5 का element a of 3 में copy होगा means that place इस place पर copy क्या होगा a of 5 element means this place पर existing value क्या t t similarly a के place पर क्या replace हो जाएगा o and t के place पर क्या replace हो जाएगा r and o के place पर क्या replace हो जाएगा null clear again null जैसे null copy को इसको आप cancel करो गया empty place real में space पर contents तो होगे एक बार आपको null में लिया और उसके पास remaining character आप ignore करो में space पर कौन सा data doesn't matter clear every time में check का सकते हो फर्स्ट टाइम होगा replace के 2 से length to reduce हुआ अगें फिसे जब सेकेंड नोग क्राइं से रिमूव करा है दन आखें सेम इस्टिंगा length reduce कितने characters हो चुका आजा 6 और a of 6 में क्या null जैसे इस place पर a of 6 का value रिप्लेस होगा नल अगें ने फो लूप का condition false हो जागा तो जे में आगें कैसा हो जागा 0 जे का value क्या हो जागा 0 next time अगें फिर से आगें फिर से आगें फिर से किसे index से match करा हूँ गीजे जीरो से लेकिन आगे a का कौसा element match करा वो depends करेगा आई में कौनसे index इंडेक्स किया 2 तो आगें secnd index onward आप match करना स्टार्ट करो second index match हो रहा है किसके में नई मैस क्या कराए इंडेक्स में इस was next time again next then i मेंống इसके समिए इंक्रिमेंट में जो नहीं बिर कोयोगा गन्नेक्स च्रूब भां आहीगो वैली क्या फरी ठाट इंडेक्स का लिमेंट ऊंगाहें terror index می् स्ट्प एनअग पर बनाओ पर कंडिशन टूब यार्फ लूबब can do this होँ एकम नेक्स्ट टाइं आप नेक्स्ट इंड्शक्रेंट से कंप्लिव एक्स में ऑय कर गएगए गएगा और है दो आई का फाइब रहा तो जेे स्ट हरा जाएगा जय स्ट वन येस्ट ताइम फिप्ति इंडेक्स में चेक करो अगें परफूम क्या हुआ जे प्लस प्लस टू इसका टेस्ट के आगए अगें इफ कंडिशन मीस से ए ऑफ जे अपको फिर से आपको परफूम क्या गरा ना शेप्ट आप तो सिप्ट जो आगें फिर से आई में क्या असा आगए एंसाइड बाडी ओ एप आई के प्लेश पर रिप्लेश करेंगे आई का वेल्यू 5 प्लस वन माइनस जे जे क्या है 2 5 प्लस वन इस 6 6 मानस 2 इस 4 6 मानस 2 इस 4 तो फाइनली इस इस case में आपको subtraction sorry remove क्या कराना 4th and 5th index के element तो इस पाइटिकुलर expression के according i में क्या असान हो जाएगा 4 तो again i कि स्कोर प्रेंट करेगा 4th index को देखाया तो i कि स्कोर रफर करा next element means 5th index again i फिर से reset क्या हो जाए वहांदा 4th index 4th index element के लिए अब पर्फों क्या करा हुए shifting remove क्या कराना o and r इसका जब लूप चलेगा तो k में क्या असान हो जाएगा i i का वेली 4 है तो k का वेली अगें क्या हो जाएगा also 4 next time again same 4 loop 4 loop के इंदर condition क्या है a of k k का वेली क्या है for a of 4 में असान क्या जाएगा a of k क्या है 44 plus j plus then a of six और a of six में क्या है null इस पर directly a of four में copy क्या है जाएगा null element क्या हूँ a of six में क्या है null बूस्प्रेश्पर क्या जाएगा null plus null आने के बाद है null itself a of 4 का वेली रिफ्लेश का हुए inside condition condition में क्या का रेप्लेस होगा, A of 4 का वैल्यू, और A of 4 का वैल्यू का वैल्यू क्या है, just null, null है, means condition becomes false, condition false हो जाएगे, तो में control का जाए, means outside for loop, जे में आगेन क्या सान होगा, 0, इसके just was, अब control का जाएगा, original place, for loop के अंदर, for loop के अंदर, just I का वैल्यू का वैल्यू क्या, currently, 4, for loop में condition क टेस्ट होगा, A of 4, और A of 4 में अगया, null, जैसे ही, I, null को refer करेगा देना, outer loop stop हो जाए, clear, मीं से inner loop का वी stop हो रहा है, जब B of J का वैल्यू नाल है, से में, outer loop का वी stop होगा, जब A of I का वैल्यू नाल होगा, मीं से stop होने से पहले, आप check का से, तो O and R के सारे occurrence रेप्लेस हो च टू, 4, 6, clear, then, इसे return क्या करा हूँ, original string तो इस operations को पर्खूं करने लिए, just to source code क्या रहेगा, return क्या क्राएंगे, original string, therefore, we are taking return type as char star, function name as, remove all, कितने strings fast करा हैं, इस case में, two strings, char star A, char star B, logics की बात क्यान, logic almost कैसे, same as previous examples, source code कैसा, almost same, just आपको add क्या करा ना, that new code, remaining पूरा code, यह particular occurrence search करने का code कैसा, same as previous, next one, first step कैसे, searching first occurrence, plus this particular problem को solve करने के, total variables करने, i, j, and k, integer, i, j, and k, then, for loop, सब्सक्राइब, first step क्या था, reading, all contents of array A, from left to right, is in that loop, इस array A के सारे element आपको भी जट करना, तो, इस case में, just, use क्या करेंगे, i, i equals to 0, plus in loop कर चला हो, जब तक A of i का value, null नहीं हो जाता है, then, every time, i plus plus, then, इसके इस लूप का में पर बच क्या है, इस लूप के इनने, just, operation two steps में जोएड होंगे, first step क्या रहेगा, searching, search occurrence, occurrence of submitting, occurrence found होने के, just बाद, immediately, then, second step क्या रहेगा, applying shift or remove operations, और removing, पहले तो, आप occurrence search करोगे, then, occurrence को remove करा होगे, two steps, तो, सबस्वेले, occurrence को search करने का logic, प्रोइड करना हो, इस case में, occurrence को search करने का logic, exactly कैसा, same as previous case, nothing new, इसे, every time, आप apply कैसा क्या हो, searching first occurrence, first occurrence, search करने की, just logic क्या रहेगा, इस case में, every time, a of i का element, मैंने match कैसे करा हुए, b of j से, means, f, a of i, is equal, equals to, b of j, अगर a of i का value, b of j से match हो रहा है, इसका अमलब क्या है, next time, a का next element, b के next element से, आपको compare करा रहा है, तो, i में तो increment loop के थूँआ लेकर आपको, इस case में, b का next element, represent करने के लिए, increment किसमें कराएंगे, inside variable, j, next one, अगर एक condition false है, मैंने क्या होता है था, just कोई element, जब आप compare करा हुए, तो, means, j के साथ compare कराने के, इसमें, याद दो, condition true है, false होगा, और, j से match नहीं हो रहा दना, आप, again, same, a of i element, match कैसे करा हुए, तो, array b के first element, जो, first element का index क्या रहेगा, 0, इसलिए, एक और condition क्या रहेगा, इस place पर, l, safe, a of i, a of i means, क्या, again, same element, जिसे, a of i, finally, maximum, कितने बार compare होने, चांस होगे, तो, अगर first time में, a of i, b of j से match होगे, तो, second condition, test ही नहीं होगा, तो, first time में, जिसे, a of i, अगर, b of j से match नहीं हो रहा है, then, a of i किसे match करा हुए, first element of array b, और array b के first element का index fixed है, always 0, चलिए, डारेक्टली के युच करा हुए, 0, अगर, a of i का current value, array b के first element से match हो चुका है, first element का index करा हैगा, 0, तो, आप next time match के से करा हुए, next element से, और first index के, 0 index बार next element का index का होगा, इसलिए, इस case में, j के अंदर क्या असान करा हैंगे, one, क्योंकि real में array b के लिए index का रहेंट करेगा, j, इसलिए, j का value क्या असान करा दिया, one, क्यों next time, next iteration में, just comparison के से करा हुए, array b के one index से, और j, next time, control आगे जाएगा, तो, i में भी increment होगा, then, a of i, a के next element का comparison के से होगा, b के next element से, अगर ये, दोनों ही condition false है, then, इसको मदब क्या, अभी comparison स्टाटी नहीं हुआ है, या matching founding नहीं है, matching founding was in every time, ये of i के सारे element, byte world के से image कराने हुए, first element of array b, और array b के first element के index क्या रहेगा, 0, इसलिए i को, sorry, इस case में, j में क्या सान करा रहे हैं, j equals to 0, clear, next one, तो, इस particular logic के case में, in logics का मेंड पर बच क्या है, searching occurrence of sub-exting, इस logic के, through just sub-exting का, sub-exting सार्च हुगा, sub-exting का occurrence found हुगा, लेकिन occurrence found हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसकी acknowledgement को न देगा, अगर j के पास array b के null element का index available है, यहना आप consider करा हुए, string is matching, तो, इस case में condition का write down को रहे हैं, a4, b of j is equal equal null, अगर b of j का value null के equal है, इसका मुनलब क्या है, string is completely matched, इस नल का वोगा last character, अगर यह last character को repeat कर रहा है, इसका मुनलब क्या beginning सारे character में सारे character में सारे character में सारे character में चुछ चुछ चुगे, तो आपको requirement क्या है, applying data shift operation, इसके occurrences क्या थे, searching occurrence of sub-exting, एक वर आपको occurrence मिली का देए, इस case में if condition क्या देए, आपको true, आपको shift करने की need है, तो shift करने की need है, आपको require क्या हो shifting काँ से करोगे, मिस beginning index of first character, और matching character, matching place का first index, तो इस case में matching place का index क्या calculate करने के use क्या करने इंगें, i plus 2, i plus 1, minus j, अगर आपको इस logic में कोई confirm होड़ा, तो आप इस video को अगें, मिस beginning से प्रेसे एक बार watch करूँ पहने, आपको बताया भी था, इस अगें जिस place से आप shift operation, सरी, shifting operation और remove operation के इस index से अपला करोगे, searching place के beginning index, जो beginning index के सिमिलिक आपको इस expression के through, clear, तो i के पास क्या जाएगा, beginning place का index, तो i का value आपको preserve रखना है, next time, shifting operation manage करेंगा using separate variable as k, k में क्या असान करा हुए, i, k को shifting किस प्रेस से start कराना है, from i onwards, shifting के अंदर, a of k में every time copy क्या कराएंगे, a of k plus j, क्या है, j क्या है, j क्या है, j is nothing, but j इस case में क्या है, just length of b, क्या है, जिससे element को shift कराना है, उन्हों से, जिससे place पर element को copy करना है, जिससे element को copy करना है, उन दौनों places के index में just कितने का difference होगा, dependent करेंगे वादे था length of b, अगर array b का length 2 है, तो difference भी कितने काएंगा, every time, 2 का, same है अगर b का length 5 है, तो difference भी कितने काएंगा, also 5 है, इसलिए उन्हों लोजिकली क्या place किया, space पर j, क्यों जो भी length है, length क्या आएगा, j, और j का represent का null, जैसे j is null को representing, जैसे j itself क्या है, j is also representing length of array b, next one, plus data कब तो copy होगा, जब तक a of k में null copy नहीं हो जाता, null copy होने मतलब कि सारे के सारे element कॉपी हो चकी है, जैसे null आएगा, null के case में condition false हो जाएगा, every time increment के समय हो रहे हैं, k में, k++, closing this loop by using semi colon, next one, इसके just one next required किस क्या है, मिसे loop जैसे terminate होगा, उसके बाद next time, a of i का element फिर से किस प्रे से मेंच करना, start करेंगा, array b के case में, beginning index से, और beginning index से मेंच कराने के लिए, जैसे में फिर से ही का असान करा दें, j equals to 0, then close this if, by if condition, clear, next one, closing this for loop, इसा आपको for loop भी close करने जुरूद है, then final is case में, return क्या करा होगा, return original array a, और array a के element, then closing this function, just to test करने के लिए, आप separately program, और separately उसके अगर होगा, main function, यह सब भी बादे लोजिक के और डारेक्टी राइट ना करें, write करेंगा, in the form of user defined function, जब भी किसी string के अंदर आपको work किसी भी particular required word के through, आपको सारे occurrences replace, रिप्लेश रिमूव कराना है, इस case में उसके required place पर call क्या करेंगे, remove all function, program को test करने के लिए, जब से भीले two array define करेंगे, array a, a के अंदर के अश्ट रोगा, original contents, array b, b के अंदर के अश्ट रोगा हुए, sub string, जिस स्टिंग को आप remove कराना चाहते हो, next one, reading, inputs, inputs में कितने string के लिए data read कराना है, array a और b, inputs रीड करने के लिए, आप scanf भी उच कर सकते हो, gets function का भी उच कर सकते हो, scanf का भी space को read नहीं का था, जबकि gets function इस place को भी read करेगा, clear, plus scanf के थूँ किसी भी type का data read कर सकते हो, gets function के थूँ only string read करना possible है, data read करने के ज़श्ट बाग, then printf, printf के अंदर मेंने display क्या कराया, % as, % as से display क्या हुआ, string, और इस function का return type भी का character भी, string, इस place वे ने call किया, function name as remove all, remove all में बाइन two string पास गिए, two array पास कि a, b, close this, then again original string display कराने के लिए फिर से उसके अब printf, slash n, % as, then again array a, इस दोनी printf के थूँ only printf के थूँ only, output message कैसे display होंगे, exactly same message, gets function के थूँ only, आप केसी भी string को test कर सकते हुए, इस program को different print inputs के लिए test करना पॉस्विल है,